ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीसरे टी मुकाबले में आया ऋतुराज गायकवाड़ का तूफान, तेरह चौके व सात छक्कों के साथ रचा इतिहास। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, आप भी ऋतुराज गायकवाड़ की तूफानी बल्लेबाजी देखकर खुश है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीसरे टी मुकाबले में ऋतुराज गायकवाड़ की तूफानी बल्लेबाजी देखने को मिली, जहां पर उन्होंने तूफानी शतक ठोक दिया। तो दोस्तों, हम आपको इनकी बल्लेबाजी का पूरा हाईलाइट तो बताएंगे, लेकिन दोस्तों उससे पहले आप इनकी बल्लेबाजी के बारे में क्या कहना चाहते हैं हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लें। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं पूरा हाईलाइट शुरुआत से ही। तो दोस्तों, आज के इस मुकाबले के टॉस की हम बात करें तो टॉस का सिक्का उछाला सूर्य कुमार यादव ने, लेकिन गिरा मैथ्यू वेड के पक्ष में। उन्होंने टॉस जीतकर भारतीय टीम को बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया। ऋतुराज गायकवाड़ और यशस्वी जायसवाल टीम इंडिया के लिए पारी की शुरुआत करने उतरे तो पहले ओवर की चौथी गेंद पर एक बेहतरीन चौका जायसवाल के बल्ले से देखने को मिला। तो वहीं पर पहले ओवर की आखिरी गेंद पर एक बेहतरीन चौका ऋतुराज गायकवाड़ के बल्ले से भी निकला, जहां पर कट के जरिए उन्होंने यहां पर चौका लगाया। लेकिन इसके बाद टीम इंडिया को पहला झटका दूसरे ओवर की दूसरी गेंद पर लगा, जब जेसन बेहरेनडॉर्फ की गेंद पर यशस्वी जायसवाल अपना catch wicket keeper Matthew Wade को थमा बैठे और आज के इस मुकाबले में छह गेंदों पर छह रन बनाकर वो पेवलियन लौट गए। लेकिन इसके बाद दोस्तों यहाँ पर शानदार बल्लेबाजी करने उतरे ईशान किशन अच्छी फॉर्म में थे, लेकिन आज के मुकाबले में कुछ खास नहीं कर पाए और तीसरे ओवर की तीसरी गेंद पर वो भी अपना कैच मार्कस स्टोइनिस को थमा बैठे और पाँच गेंदों के बाद शून्य पर ही पेवलियन लौट गए। लेकिन इसके बाद दोस्तों पांचवें ओवर की तीसरी गेंद पर सूर्य कुमार यादव के बल्ले से एक बेहतरीन सुपला शॉट देखने को मिला, जहां पर उन्होंने गेंद को छह रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। इसके बाद दोस्तों इसी ओवर के आखिरी गेंद पर भी उनके बल्ले से एक और कमाल का शॉट देखने को मिला और इस बार फाइन लेग के ऊपर से गेंद को छह रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा। इसके बाद ऋतुराज गायकवाड़ और उन दोनों के बीच काफ़ी शानदार पार्टनरशिप आगे बढ़ी। इसी दौरान एक बेहतरीन चौका जेसन बेहरेनडॉर्फ की गेंद पर ऋतुराज गायकवाड़ के बल्ले से देखने को मिला, जब उन्होंने शानदार तरीके से गेंद को चार रनों के लिए भेजा। तो इसके बाद सूर्य कुमार यादव ने भी सातवें ओवर की पहली गेंद पर एक स्वीप शॉट के जरिए चौका जड़ा। तो वहीं पर इसी ओवर की पांचवी गेंद पर भी एक और शानदार चौका उनके बल्ले से कट के जरिए गया और यहाँ पर दो चौके इस ओवर में भी निकाल लिए। इसके बाद दोनों बल्लेबाजों के बीच शानदार 50 रनों की पार्टनरशिप पूरी हुई। इसके बाद सूर्य कुमार यादव ने हार्डी की गेंद पर भी एक स्ट्रेट शॉट खेला, जहां पर सीधे गेंद को चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। इसके बाद दोनों बल्लेबाज काफ़ी शानदार तरीके से स्कोर को आगे बढ़ा रहे थे और एक बेहतरीन पार्टनरशिप भी नजर आ रही थी। लेकिन तभी ग्यारहवें ओवर की दूसरी गेंद पर हार्डी ने शानदार गेंदबाजी करते हुए सूर्य कुमार यादव को विकेट कीपर मैथ्यू वेड के हाथों कैच कराकर पेवलियन भेज दिया और अपने टी ट्वेंटी कैरियर की पहली सफलता प्राप्त कर ली हार्डी ने। यहाँ पर सूर्या की हम बात करें तो उन्होंने उनतीस गेंदों का सामना करने के बाद शानदार उनतालीस रनों की पारी खेली। लेकिन इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ग्यारहवें ओवर के आखिरी गेंद पर हार्डी की ही गेंद पर एक बेहतरीन चौका ऋतुराज गायकवाड़ के बल्ले से देखने को मिला। तो वहीं पर इसके बाद बारहवें ओवर में भी उनके बल्ले से यहाँ पर तिलक ने अपना पहला चौका जड़ा, जहाँ पर उन्होंने शानदार तरीके से लॉन्ग लॉक के ऊपर गेंद ऊपर से गेंद को चार रनों के लिए भेजा। तो इसी ओवर की तीसरी गेंद पर भी उन्होंने एक और कट शॉट के ज़रिए गेंद को शानदार तरीके से पॉइंट के बीच में से चार रनों के लिए भेज दिया। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों ऋतुराज गायकवाड़ ने भी इसी ओवर की आखिरी गेंद पर कमाल की बल्लेबाजी करते हुए स्क्वायर पॉइंट की तरफ़ एक और शानदार चौका जड़ दिया और इस ओवर में दोनों बल्लेबाजों ने तीन बेहतरीन चौके लगाए। इसके बाद दोस्तों तेरहवें ओवर में भी सांगा की गेंद पर ऋतुराज गायकवाड़ के बल्ले से एक और बेहतरीन चौका देखने को मिला और इस बार उन्होंने मिड विकेट के ऊपर से गेंद को शानदार तरीके से चार रनों के लिए भेज दिया। यह भी उनके बल्ले से निकला हुआ एक कमाल का चौका था। जबकि दोस्तों ओवर की आखिरी गेंद पर भी शानदार बल्लेबाजी करते हुए ऋतुराज गायकवाड़ ने कवर की तरफ़ एक और शानदार चौका जड़ दिया और यह भी बेहतरीन चौका था। आप धीरे धीरे अपने अर्धशतक की तरफ़ बढ़ रहे थे ऋतुराज गायकवाड़। इसी बीच दोस्तों उनके बल्ले से एक और शानदार चौका चौदहवें ओवर की चौथी गेंद पर देखने को मिला। मिड विकेट की तरफ़ लगाए हुए इस चौके के साथ ही उन्होंने शानदार बल्लेबाजी करते हुए अपना बेहतरीन अर्धशतक तैंतीस गेंदों पर ही पूरा कर लिया। इसके बाद तो वो और भी आक्रामक हो गए और एक और शानदार चौका यहाँ पर देखने को मिला। इसी बीच तिलक वर्मा के बल्ले से चौदहवें ओवर की आखिरी गेंद पर। तो वहीं पर दोस्तों पंद्रहवें ओवर की दूसरी गेंद पर ऋतुराज गायकवाड़ ने कमाल का शॉट खेलते हुए एक और शानदार चौका फाइन लेग की तरफ़ चढ़ दिया। इसके बाद दोस्तों इसी ओवर की तीसरी गेंद पर भी कमाल का शॉट खेलते हुए एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से एक और कमाल का छक्का ऋतुराज गायकवाड़ के बल्ले से देखने को मिला। तो वहीं पर इसके बाद अठारहवां ओवर डालने आए हार्डी की पहली गेंद पर कमाल का छक्का लॉन्ग ऑफ़ के ऊपर से जड़ दिया ऋतुराज गायकवाड़ ने। ये तो अद्भुत शॉट था। इसके बाद दोस्तों इसकी अगली ही गेंद पर उनके बल्ले से एक और कमाल का छक्का डीप मिड विकेट के ऊपर से देखने को मिला और बैक टू बैक दो शानदार छक्के उनके बल्ले से देखने को मिले। जबकि दोस्तों ओवर की तीसरी गेंद पर भी कमाल की बल्लेबाजी करते हुए एक और स्ट्रेट ड्राइव उनके बल्ले से देखने को मिली और इस बार गेंद को बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया चौके के साथ। तो वहीं पर इसी ओवर की पांचवी गेंद पर भी और कहां पीछे रहने वाले थे और एक कमाल का छक्का डीप बैकवर्ड स्क्वायर लेग के ऊपर से जड़ दिया और ऋतुराज गायकवाड़ अब नब्बे रनों के स्कोर के ऊपर पहुँच गए। इसके बाद उन्नीसवें ओवर में दोस्तों सिर्फ़ एक ही चौका देखने को मिला और वो देखने को मिला तिलक वर्मा के बल्ले से डीप स्क्वायर लेग की तरफ़ उन्नीसवें ओवर की पांचवी गेंद पर जब उन्होंने नेथन एलिस की गेंद को शानदार तरीके से चार रनों के लिए भेज दिया। लेकिन इसके बाद बीसवां ओवर डालने आए ग्लेन मैक्सवेल की पहली गेंद पर डीप मिड विकेट के ऊपर से कमाल का छक्का जड़कर ऋतुराज गायकवाड़ ने अपने टी ट्वेंटी कैरियर का पहला शतक ठोक दिया। ये कमाल का शतक था उनके बल्ले से निकला हुआ बावन गेंदों पर ही। तो इसके बाद दोस्तों इसकी अगली गेंद पर उनके बल्ले से एक और कमाल का चौका देखने को मिला जो कि नो बॉल थी ग्लेन मैक्सवेल की। तो वहीं पर इसके बाद ओवर की चौथी गेंद पर भी कमाल की बल्लेबाजी करते हुए ऋतुराज गायकवाड़ ने एक और कमाल का छक्का लॉन्ग ऑन के ऊपर से जड़ दिया।
तो ओवर की पांचवी गेंद पर भी ग्लेन मैक्सवेल के एक और कमाल का छक्का उनके बल्ले से देखने को मिला और इस बार लॉन्ग ऑन के ऊपर से उन्होंने गेंद को एक बार फिर बाउंड्री लाइन के पार भेजा। जबकि दोस्तों ओवर की आखिरी गेंद पर भी कहां चुप रहने वाले थे ऋतुराज गायकवाड़। उन्होंने कमाल की बल्लेबाजी करते हुए एक और कमाल का चौका आखिरी गेंद पर भी जड़कर ग्लेन मैक्सवेल के इस ओवर में शानदार बल्लेबाजी करते हुए तीस रन बटोर लिए और भारतीय टीम के स्कोर को 222 रनों तक पहुंचा दिया। ऋतुराज गायकवाड़ ने सत्तावन गेंदों पर 123 रन बनाए। तो दोस्तों आपको इनकी बल्लेबाजी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं।